Hello everyone, welcome back to my channel and welcome back to another video. कल मेरी छुट्टी थी और आज मेरी सुबह फ़्लाइट है और कल भी फ़्लाइट है और फिर मैं वापस जाऊंगी कोलकाता। आप सोच रहे होंगे कि कितने दिन के लिए आई हो तुम, तो हाँ मैं छः दिन के लिए आई थी और आज के बाद और एक ही फ़्लाइट ऑपरेट करूँगी, फिर मैं वापस जाऊँगी कोलकाता। अब जाके भी पेनी को नहीं मिल पाऊँगी मैं, क्योंकि मम्मी पापा के पास छोड़ के आई। वैसे तो बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रही हूँ मैं, पर क्या कर सकती हूँ, इसके बाद भी मुझे आना पड़ेगा, तो I don't want her to feel alone. अभी मम्मी पापा के पास ही रहने देते हैं। शुरू में मैं थोड़ी सी ऐसे क्लिप ऐड कर देती हूँ ताकि आपको पता चले कि वीडियो में आपको क्या मिलने वाली है। चलो सुबह उठ गई मैं, अभी उठ के सबसे पहले पानी पिया और फिर मैं फ़ोन को चार्ज पर लगाऊंगी। मोस्टली मैं क्या करती थी कि रात को फ़ोन को चार्ज पर लगा के सो जाती थी और फिर वो रात भर चार्ज होता था। अभी ऐसे तो स्मार्ट चार्ज होती है जो मतलब धीरे धीरे करके चार्ज करता है, सुबह नौ बजे तक चार्ज कंप्लीट होती है, पर कभी कभी वो ऑन नहीं करती थी, मेरा फ़ोन पूरा रात चार्ज पर पड़ा होता था, उससे बैटरी डैमेज होती है, तो इसलिए अभी चार्ज पर लगा दिया, मेकअप करते करते वो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। चलो अभी फेस वॉश करके मैं स्किन केयर कर ली थी, फिर मॉइस्चराइजर लगा के सनस्क्रीन लगा के मैं तैयार होने के लिए सामान लेके आई। रेडी होना पड़ेगा मुझे, मेकअप लगाना पड़ेगा। कभी कभी ना वैसे बेयर स्किन जाने का मन करता है, जब मैं ऐसे पैसेंजर ट्रैवल करती हूँ ना, थोड़ा सा प्रेजेंटेबल तो लगना ज़रूरी होता है, आप ऐसे नहीं जा सकते क्योंकि ड्यूटी ट्रैवल होती है, उसमें भी कंपनी आपके लिए टिकट खरीद के देते हैं और आप कंपनी के एम्प्लॉय हो, भले ही हम आईडी नहीं पहनते हैं, यूनिफॉर्म नहीं पहनते हैं, फिर भी जो स्टाफ है उनको पता चलती है कि हम कोई कंपनी के थ्रू आए हैं, तो उसमें भी एक बेसिक मेंटेन करनी होती है अपने आप को। वैसे तो मैं जाती हूँ पर I I preferred not to put on a lot of makeup, maybe lipstick, थोड़ा सा आईलाइनर और ब्लश ऑन लगा के चली जाती हूँ। और सबसे अच्छी बात है एक अच्छा स्किन मेंटेन करने की ना, आप कंफर्ट जोन में रहते हो, अपने स्किन को कैसे भी आप दिखाओ। ज़्यादा थोड़ा पिंपल वगैरह होने से मुझे भी बहुत ज़्यादा ऐसी लगती है कि I should hide the spot maybe, पर हाँ लकीली टचवुड अभी तो पिंपल वगैरह नहीं आती है। पर अभी जब मैं बैंगलोर आई थी ना, मुझे थोड़ा बहुत ऐसे एलर्जी जैसा हो रहा था, I think because of the dryness, क्योंकि कोलकाता में ह्यूमिड है और बैंगलोर के वेदर थोड़ी ड्राई है और मेरे स्किन को ड्राइनेस पसंद नहीं है, इसी के वजह से थोड़ी सी एलर्जी हो रही थी। अ, अभी देखो यही सब करते करते मैं रेडी हो गई। आई मेकअप मैं ऑफ कैमरा की थी क्योंकि यहाँ पे मुझे खुद कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, बाहर भी ज़्यादा सफ़ेद नहीं हुई थी, नहीं तो मैं विंडो के पास जाके कर लेती हूँ मेकअप, पर आज वैसे ही मैनेज करना पड़ा। अभी मेरी मेकअप कंप्लीट हो गई है एंड now अभी देखो सनराइज हुई है, तो मैं आपको बाहर दिखा रही थी। अभी भी मेरे पास पंद्रह मिनट टाइम है। जब भी मैं दिल्ली बैंगलोर कहीं भी जाती हूँ, वहाँ से फ्लाइट ऑपरेट करती हूँ ना, तो मैं थोड़ी जल्दी उठ जाती हूँ, क्या पता ट्रैफिक ज़्यादा हो जाए। मेरे घर से तो ऐसे बहुत पास में है और ट्रैफिक मोस्टली नहीं होती है ninety five percent of the time, पर अगर five percent of the time होती भी है तो दस पंद्रह मिनट ही लगता है, उससे ज़्यादा नहीं। पर बैंगलोर और दिल्ली के ट्रैफिक जो है ना काफ़ी अनप्रडिक्टेबल है, आपको पता ही नहीं चलता। सपोज ऐसे होते कि मेरे दोस्त लोग ऐसे दस मिनट पहले निकले और वो लोग पहुँच गए एयरपोर्ट और मैं दस मिनट बाद निकली और मैं एक घंटे के बाद पहुँची क्योंकि मतलब अचानक से ही ट्रैफिक बढ़ जाती है, ऐसे बहुत बार हुए हैं। तो थोड़ा ज़्यादा टाइम हाथ में लेके चलना ही बेटर है क्योंकि मैं फ़्लाइट ऑपरेट करूँगी तो मुझे टाइम पर पहुँचना पड़ेगा, नहीं तो मेरे लिए फ़्लाइट वेट करेगी। वैसे जब पैसेंजर ट्रैवल करती हूँ तभी ऑफकोर्स नुकसान तो होती है अगर फ़्लाइट मिस हो गए, पर वो फ़्लाइट आपके लिए रुकी नहीं रहती, वो चली जाती है। पर जब मैं क्रू हूँ, मैं ऑपरेट करूँगी, तब मेरे लिए फ़्लाइट रुकी रहेगी। तो ये मेरे दिमाग में हमेशा रहता है। कभी कभी जब अर्ली मॉर्निंग फ़्लाइट होती है ना तो मैं सपना भी देखती हूँ ऐसे उठने से पहले कि मेरी फ़्लाइट मेरे लिए वेट कर रही है और मैं लेट हो गई। तो ऐसे अचानक से नींद खुल जाती है और फिर मैं देखती हूँ कितना टाइम हो रहा है, फिर देखती हूँ कि अलार्म बजने का टाइम हो गया ऑलमोस्ट और ऐसे ही उठ जाती हूँ मैं। तो हाँ एक आधा बार हुए हैं कुछ मेरे कलीग्स के साथ और वो मेरे दिमाग में ऐसे बैठ गया ना कि सुबह फ़्लाइट होने से मैं बहुत कॉन्शियस रहती हूँ और रात को जब मैं सोती हूँ ना तब भी एक बार मेरी स्केड्यूल में चेक कर लेती हूँ, क्योंकि एक बार ऐसा भी हुआ था मेरे साथ कि मेरी फ़्लाइट सुबह थी चार बजे और मेरे को लगा शाम के चार बजे है और रात को जब सो रही थी तब मेरे दिमाग में क्लिक हुआ कि अच्छा फोर ओ क्लॉक मीन्स चार बजे सुबह, चार बजे अगर इवनिंग को होता है ना तो वो सिक्सटीन हंड्रेड आवर्स दिखाता, क्योंकि ये चौबीस घंटे की टाइमिंग दिखाती है।
बस यही सब बातें करते हुए मैं फ़्लाइट पर चली भी गई थी और अभी वापस भी आ गई, पर ऑफ कोर्स इतनी जल्दी नहीं आई थी। मेरे दो सेक्टर फ़्लाइट थे पर काफ़ी लंबे थे फ़्लाइट और मैं अभी दोपहर को वापस आई हूँ। वापस आके सबसे पहले मैं लॉन्ड्री दे देती हूँ। जो यूनिफॉर्म मैं पहन के गई थी वो धुल जाएगी और फिर कल की यूनिफॉर्म भी मेरे रेडी है, ये आ जाएगी तो मैं पैक कर लूँगी। मुझे आज पैकिंग भी करना पड़ेगा क्योंकि कल मैं सुबह चेकआउट करके निकल जाऊँगी। पानी भी मंगवाई थी मैं, पता नहीं क्यों जब भी मैं यहाँ आती हूँ बहुत ज़्यादा पानी पीती हूँ मैं और बहुत ज़्यादा प्यास लगती है। लास्ट टाइम भी हम बहुत सारे पानी पी रहे थे, मी एंड दीपिका। इस बार मैं अकेली हूँ और मैं देखो यहाँ पे छः बॉटल्स हैं, लिटरली ये रात के अंदर ख़त्म हो जाएगी पता है। अ, मतलब अ, ऐसे नॉर्मली घर पे रहने से मैं चार लीटर पानी पीती हूँ, पर जब भी मैं फ़्लाइट पर भी जाती हूँ ना, मैंने ये रियलाइज़ किया कि फ़्लाइट पर मैं बहुत ज़्यादा पानी पीती हूँ, मुझे ऐसे प्यास लगती है, maybe because of dehydration और समथिंग I don't know. और होटल में भी मुझे सेम हो रही है। बस हाँ, अभी क्या बोलते हैं कि जब भी आपको प्यास लगे ना आप तभी पानी पियो, ऐसे ज़बरदस्ती पानी नहीं पीना चाहिए। और जब पानी पियो तब थोड़ा ज़्यादा पी लो एक बार में, ऐसे थोड़ा थोड़ा पीने से इट सीम्स कि जो भी बॉडी पार्ट्स में आपके पानी की रिक्वायरमेंट होती है वो फुलफिल नहीं होती, तो वो वेस्ट जाता है। इंस्टेड आपको एक ही बार में थोड़ा ज़्यादा पी लेना चाहिए ताकि फिर नेक्स्ट टाइम जब प्यास लगे तो नेक्स्ट टाइम पियोगे, ऐसे सिप करते नहीं रहना चाहिए, ऐसा बोला जाता है। And I follow the same. चलो अभी खाना मेरे आ गए हैं, मुझे अभी भूख लग रही है लेकिन क्योंकि आज तो मैं फ्लाइट करके आई हूँ ना, जब सुबह लौटती हूँ और फिर मैं सो जाती हूँ तब दोपहर को भूख नहीं लगती, पर अभी जैसे सुबह उठ के मैं गई थी फ्लाइट करने के लिए तो अब मुझे काफ़ी भूख लग रही है। पर खाने में मैंने बस फ्रूट्स ही ऑर्डर किया है, पता नहीं बहुत दिन हो गए ना यहाँ पे तो मुझे और कुछ खाने का मन नहीं कर रहा है और मैं I am missing my home food, specially mummy के हाथ के बने हुए खाने।
मैं हमेशा मिस करती हूँ। घर पे फिर भी दाल चावल मिल जाते हैं, यहाँ पे जो मिलते हैं ना उसके टेस्ट डिफरेंट है। I don't know what it is, पर जो भी है चलो फ्रूट्स खाती हूँ। और एक वो सेम केक ऑर्डर की थी मैं कल, तो मैं केक फिनिश नहीं कर पाई थी क्योंकि काफ़ी बड़ा है, इसका छोटा साइज़ नहीं आता और ये एक इंसान के लिए काफ़ी ज़्यादा है, पर आज मैं कोशिश करूँगी। ये आइसक्रीम जो आई थी ना ये पिघल गया था, तो इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा आइसक्रीम डाला, बस एक spoon, just to kind of taste that, और जो पिघला हुआ था वही खाई। और फिर मैं थोड़ा सा पानी भी, गर्म पानी भी पी लूँगी, जैसे आप बोले थे मुझे लास्ट टाइम कि उससे ठंडी नहीं लगती है। अभी थोड़ी सी टायर्डनेस भी हो रही है, चलो सो जाते हैं थोड़ी देर के लिए, लाइक फॉर टू आवर्स में भी। उसके बाद उठ के मैं पैकिंग करूँगी और फिर मैं मेरे दोस्त लोगों से मिलने के लिए जाऊँगी डिनर करते समय, जैसे हम हर रोज़ मिलते हैं। और आज ही लास्ट डे है, कल मैं चली जाऊँगी तो और मिलूंगी नहीं। आज ही लास्ट डे हम मिलेंगे, बातें करेंगे, खाना वाना खाएंगे और फिर कल सुबह मैं यहाँ से निकल जाऊँगी। फ्लाइट करके लौटूंगी कोलकाता, शायद रात हो जाएगी तब तक। आई वाज मिसिंग पेनी। मैं एक बार मम्मी को कॉल की थी पर मम्मी उठाई नहीं, शायद कुछ काम में बिजी है। मैं सो गई थी और अभी शाम हो चुकी है, अभी मैं उठ गई फिर से। अ, उठने का मन नहीं कर रहा था पर मुझे पैकिंग करनी पड़ेगी। अब डिटेल में पैकिंग करना तो आपको नहीं दिखाई क्योंकि मेरी चीज़ें ऑलमोस्ट पैक्ड है, बस मैं ज़्यादा ऐसे इधर उधर फैलाती नहीं हूँ। मैं बस छः दिन के लिए आई थी, फैलाने की ज़रूरत भी नहीं था। बस जहाँ भी जो भी चीज़ें मैं रखी हूँ ना उसको बस इकट्ठा करके मुझे बैग के अंदर डालना पड़ेगा। वो सब मैं कर ली थी और अभी मैं ड्रेस चेंज कर रही हूँ क्योंकि नाइट सूट पहन के तो नीचे नहीं जा सकती। अभी मैं जाऊँगी नीचे रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए। मेरे फ्रेंड्स ऑलरेडी आ चुके हैं और वो मुझे पहले ही कॉल कर दिए थे, पर मैं थोड़ी लेट हूँ क्योंकि मुझे पैकिंग करके ही जाना था। खाना खाने के बाद ना मुझे बहुत ज़्यादा आलस आती है और मुझे बिल्कुल भी मन नहीं करता, आके लगता है कि मैं ऐसे कॉल कर लूँ एक बार पेनी को, पापा को और मेरे हस्बैंड को और फिर सो जाऊँ। कल सुबह फ्लाइट भी है और कल सुबह की फ्लाइट और जल्दी है, मतलब जैसे मैं आपको बोल रही थी ना आज की फ्लाइट कुछ सात साढ़े सात बजे के थे, पर कल ना ऐसे छः बजे कुछ है, तो मुझे ऐसे चार बजे उठना पड़ेगा क्योंकि जाने में भी तो एक घंटे लग जाते हैं, फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट्स तो लग ही जाते हैं। You never know, अब उससे ज़्यादा भी ट्रैफिक हो जाए कभी, तो मैं एक घंटे ही हाथ में लेके चलती हूँ। अब चलो नीचे चलते हैं और मिलते हैं मेरे फ्रेंड से। आप कल के vlog में भी देखे हैं पर आज फिर से मिलते हैं। चलो मैं यहाँ से निकल रही हूँ। मैं सेवनटीन फ्लोर में रह रही थी, पर ये लिफ्ट पता नहीं कैसे एकदम दो सेकंड में नीचे पहुँचा देता है। पता है मैं कभी कभी शॉक हो जाती हूँ कि मुझे लगता है कोई और फ्लोर में रुका है, पर मोस्टली रुकते नहीं है कोई और फ्लोर में, और ऐसे दो सेकंड में पहुंच गई मैं। देखो अभी पहुंच के मैं ढूंढ रही थी कि कहाँ है ये लोग, कहाँ पर बैठे हैं, कहीं पर तो बैठे हैं बोल रहे थे। और फिर आके ना मैं मिली मेरे एक viewer से जो यहाँ पे आई है कुछ काम के लिए, and she is her daughter. कितनी क्यूट है देखो। मैं थोड़ी देर इन लोगों के साथ बातें की and she was so cute. वो मेरे पास आ भी गई थी और रो भी नहीं रही थी। कोई होते ना बच्चे नहीं आते हैं और रोते हैं, पर हाँ she was really cute. मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पे इन लोगों के साथ मिलके। और फिर मैं थोड़ी देर बातें करने के बाद चली गई थी मेरे दोस्त लोगों के पास, और मेरे फ्रेंड्स they are studying क्योंकि कल एग्ज़ाम है। अभी तो मैं तो फ्लाइट ऑपरेट करूँगी, मेरे तो एग्ज़ाम नहीं है, तो मैं चिल थी एकदम रिलैक्स मोड में खाना खा रही थी। पर हाँ नेक्स्ट मंथ मेरे भी ट्रेनिंग होंगे तो उस समय मेरे भी एग्ज़ाम होंगे, तो तब मैं भी ऐसे ही पढ़ाई करूँगी।
फिर मैं मेरे फ्रेंड्स को बोल रही थी कि पता नहीं क्यों मुझे एलर्जी हो रही है, देखो यहाँ पे रेड कलर के जो दिखा रही हूँ ना मैं, यहाँ पे रेड हो रही, थोड़े से ड्राइनेस भी फील कर रही हूँ मैं, इसीलिए जब भी मैं ऐसे ड्राइनेस फील करती हूँ ना, मुझे लगता है मेरी ऑयली स्किन काफ़ी बेटर है। ऑयली स्किन में क्या होती है कि आपको कभी भी वो अनकंफर्टेबल ऐसे ऐसे खींचता है ना स्किन, ऐसा नहीं होता कभी भी। इवन इन विंटर ऑल्सो मेरे स्किन कभी ऐसा नहीं होता। इट्स जस्ट दैट कि शायद अगर मैं यहाँ पे रहूँगी ना एक दो हफ्ते, फिर मेरे स्किन यहाँ पे भी एडजस्ट हो जाएगा। पर क्योंकि मैं बार बार एक बार जा रही हूँ कोलकाता, फिर वापस आ रही हूँ पाँच छः दिन के लिए, फिर वापस जा रही हूँ दस पंद्रह दिन के लिए, तो इसीलिए मेरी स्किन भी कंफ्यूज हो रहा है। पर कोई बात नहीं, ऐसा होता रहता है। चलो अभी वॉक करेंगे हम, हर रोज़ जो करते हैं खाना खाने के बाद। और ये एरिया ना काफ़ी बड़ा है और आसपास में बहुत सारे कुछ है, तो आज हम सोचे थे कि आज हम ऐसे घूमेंगे, पूरा एरिया देखेंगे कि यहाँ पे क्या क्या चीज़ है, ताकि अगर आप कभी हम लोग आए तो हम यहाँ पे भी कहीं जा सकते हैं। आसपास में रेस्टोरेंट वगैरह भी है, आपको दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए हम लोग वॉक करते करते पूरे देख रहे थे, पूरा एकदम उस तरफ से लेके इस कॉर्नर तक पूरे एरिया हम देख लिए कि क्या क्या है। बहुत सारे अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट मिले हमको, थोड़े यूनिक रेस्टोरेंट भी मिले देखने को। फिर गायत्री यहाँ पे टेक ऑफ कर रही थी, देखो। I really had a great time with them. शायद उस समय हम मस्ती मस्ती में मैं बोली नहीं, तो हाँ अगर तुम लोग देख रहे हो तो मुझे बहुत अच्छा लगा तुम लोग के साथ टाइम बिता के। एंड यस, चलो घर आ गई मैं, घर नहीं कमरे में। ये बोलने की आदत है हमारे, पता है बंगाली लोगों में, हम लोग कमरे को भी घर बोलते हैं और हम पानी भी खाते हैं, चाय भी खाते हैं, हम सब खाते हैं। तो जब मैं ऐसे हिंदी सीख रही थी उस समय मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ होती थी, मैं कभी-कभी ऐसे भी बोल देती थी कि हाँ चलो चाय खाते हैं। तो हाँ एसएमईज में भी ऐसे होते हैं, मुझे पता है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आपके लैंग्वेज में भी आप सब कुछ खाते हो या पीते भी हो। <laughs> चलो अभी मैं चेंज कर ली हूँ। और फिर मैं वीडियो कॉल कर रही थी, मैं शाम को एक बार कॉल की थी, उस समय उठाए नहीं थे। उस समय से ना मुझे एक बार पेनी को देखने का मन कर रहा था, तो वीडियो कॉल करके मैं बस पापा को बोलती हूँ एक जगह ऐसे रख दो ताकि मैं उसको देख पाऊँ, और बातें भी करती हूँ, पर कभी कभार बस ऐसे ही देखती रहती हूँ उसको। पर हाँ जब भी साउंड उसको आती है ना मेरी, तब थोड़ी सी ऐसे करती है कि कहाँ है कहाँ है, but she is happy, you know, she is not missing me much, maybe कभी कभार, पर मेरे जैसे तो मिस नहीं कर रही है। हो गई है बातें, अभी सो जाएंगे। आज तो मेरे पास फोर आवर्स है बस, पर मैं आके भी सो गई थी ना ढाई तीन घंटे, तो मैनेज हो जाएगी। वैसे भी कभी कभार ऐसे back to back morning flight होने से होता है ऐसे चार पाँच घंटे ही रेस्ट मिलते हैं। कभी कभी तो मुझे दो ढाई घंटे भी मिलते हैं, और कभी कभी तो मैं सो भी नहीं पाती हूँ। स्पेशली जब ऐसे एक दिन छुट्टी होती है ना लेट नाइट फ्लाइट के बाद, और फिर अर्ली मॉर्निंग होती है, तो उसमें आप दिन भर सोते हो और फिर आपको रात को नींद नहीं आती। पर हाँ आज तो एटलीस्ट मेरे पास फोर आवर्स है। चलो सो जाते हैं, मैं आपके साथ मिलूंगी जल्दी। आप कमेंट सेक्शन में मेरे साथ कुछ भी चीज़ें जो आप शेयर करना चाहते हो वो शेयर करना। आप अपना ध्यान रखना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना मत भूलना। Bye bye guys, take care, see you again very soon.